अज़रबैजान ने एक साथ भारत से भी पंगा ले लिया है, France से भी पंगा ले लिया है। लेकिन इन सब के बीच में अज़रबैजान ने अपने लिए तबाही खरीद ली है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, जानने को मिलेगा बहुत कुछ। पाकिस्तान के साथ अज़रबैजान की क्या डील हुई है, तो वहीं France के साथ नए पंगे क्या ले लिए हैं अज़रबैजान ने, तो वहीं अर्मेनिया और भारत के बीच में क्या चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान ने अपने इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी डिफेंस डील की है। तुर्की के दोस्त अज़रबैजान ने पाकिस्तान के साथ एक दशमलव छह अरब डॉलर के J F seventeen fighter jet खरीदने का सौदा किया है। अज़रबैजान को पाकिस्तान और चीन के मिलकर बनाए गए जे एफ सेवनटीन सी के ब्लॉक थ्री श्रेणी के फाइटर जेट मिलेंगे। इस डील के तहत फाइटर जेट के अलावा ट्रेनिंग और हथियार भी अज़रबैजान को दिए जाएँगे। अज़रबैजान ये फाइटर जेट ऐसे समय में खरीद रहा है जब वो अपने पड़ोसी देश अर्मेनिया को लगातार धमका रहा है। यही नहीं, अर्मेनिया ने कहा था कि करीब एक साल की शांति के बाद अज़रबैजान ने उसके चार सैनिकों की हत्या कर दी है। अज़रबैजान से निपटने के लिए अर्मेनिया भारत से पिनाका समेत कई घातक हथियार खरीद रहा है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कंपनी इस लड़ाकू विमान को बनाती है। जे एफ सेवनटीन फाइटर जेट की तकनीक चीन ने पाकिस्तान को मुहैया कराई है। ये कंपनी चीन के अलावा तुर्की की मदद से भी तकनीकी मदद लेकर हथियार बनाती है। Pakistani company Myanmar, Nigeria, Qatar, Saudi Arab और यूएई को हथियारों की सप्लाई करती है। ये विमान पाकिस्तान के कामरा में विमान बनाते हैं। पाकिस्तान और चीन का ये विमान म्यांमार में कबाड़ निकला है और उड़ान भरने लायक भी नहीं रहा है। इस वजह से म्यांमार की सेना ने पाकिस्तान को जमकर सुनाया था। म्यांमार के आर्मी चीफ ने तो धमकी तक दे दी थी। अब पाकिस्तान अपने दोस्त अज़रबैजान को ये फाइटर जेट बेचकर दुनिया के अन्य देशों को दिखाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान ने इस विमान को अफ्रीका और एशिया के कई देशों को ऑफर दिया है, लेकिन उसे खरीदार नहीं मिल रहा है। पाकिस्तान और अज़रबैजान में पिछले करीब एक दशक से इस विमान को लेकर बातचीत चल रही थी। अज़रबैजान ने जिस विमान को खरीदा है उसने दिसंबर 2019 में पहली बार उड़ान भरी थी। अज़रबैजान ने बड़े पैमाने पर तुर्की और इजराइल से ड्रोन खरीदे हैं और वो लगातार अपनी रक्षा तैयारियों को मजबूत कर रहा है। वैसे आपको बता दें, सिर्फ इतना ही नहीं हुआ है, अर्मेनिया और अज़रबैजान के बीच में तनाव बढ़ने के साथ-साथ यहाँ पर तुर्की से अज़रबैजान ने अपने तुर्की से मिले बायरकतार अकिंजी ड्रोन का प्रदर्शन भी किया है। खुद अज़रबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव ने हाल ही में अपनी वायुसेना के यूएवी अकादमी में इस ड्रोन का निरीक्षण किया है। बायरकतार अकिंजी ड्रोन तुर्की के सबसे घातक और आधुनिक ड्रोन में शामिल है। इससे पहले तुर्की ने अज़रबैजान को टीबी टू ड्रोन दिया था, जो यूक्रेन युद्ध में तबाही मचा चुका है। वहीं अर्मेनिया ने तुर्की के इन घातक ड्रोनों से निपटने के लिए दोस्त भारत से एंटी ड्रोन सिस्टम खरीदा है। अज़रबैजान के राष्ट्रपति अलीयेव ने बायरकतार अकिंजी ड्रोन की उड़ान को खुद ही देखा। तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन के दामाद बायरकतार ड्रोन कंपनी के सीटीओ सेलुक बायरकतार ने अज़रबैजान को दिए जाने वाले ड्रोन की तस्वीर एक्स पे पोस्ट की है। खैर, अब यहाँ पर जब ये सब कुछ चल रहा है तो कहा जा रहा है कि आने वाले समय में क्या किसी युद्ध की तैयारी कर रहा है अज़रबैजान। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। इस आर्टिकल में ये कहा जा रहा है कि अज़रबैजान की तैयारियों से ऐसा लगता है जैसे एक फुल स्केल वॉर करना चाहता है। 15 फरवरी को ये खबर आई थी जिसमें प्राइम मिनिस्टर निकोल पाशिन्यान, जो कि अर्मेनिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा था कि अज़रबैजान ऐसा लगता है जैसे एक फुल स्केल वॉर करना चाह रहा है, युद्ध करना चाह रहा है। और ये चार अर्मेनियन सैनिकों के मारे जाने के तुरंत बाद बयान आया था और चीजें भी कुछ ऐसे ही दिख रही थी। अब जहाँ तक अज़रबैजान की बात कर रहे हैं तो अज़रबैजान का गुस्सा भारत और France दोनों के ऊपर टूट रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, इन्होंने कहा कि भारत और France जो अर्मेनिया को सपोर्ट कर रहे हैं ना, ये बहुत गलत है और इस तरीके के सपोर्ट से ही यहाँ पर समस्याएं खड़ी होती हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, France के साथ तो अज़रबैजान ने दुश्मनी भी निकालनी शुरू कर दी है। एक समय था अज़रबैजान और France के बीच में रिश्ते बढ़िया हुआ करते थे, पर स्क्रीन पर France 24 की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं जिसमें ये कहा गया कि अज़रबैजान के अंदर चुनाव हुए। चुनाव में ये तो तय ही था, पूरा चुनावी सिस्टम अज़रबैजान के राष्ट्रपति के हाथ में है तो वो जीतेंगे ही जीतेंगे, और ऐसा हुआ भी। पर इसी चुनाव में एक बड़ी चीज देखने को मिली, इन्होंने दुनिया के कई देशों को ऑब्जर्वर के तौर पर प्रतिनिधि भेजने को कहा, लेकिन इन्होंने France से नहीं मंगवाए और ये पहली बार। उसके बाद कई ऐसे जर्नलिस्ट थे जो चाहते थे कि अज़रबैजान जाकर वहां पर चल रहे चुनाव को ये कवर करें, तो यहाँ पर भी अज़रबैजान ने उन जर्नलिस्ट को आने नहीं दिया। मतलब साफ है कि यहाँ अज़रबैजान अब France को अपने एक दुश्मन के तरीके से देखना शुरू कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ France, अर्मेनिया और भारत, ये तीनों एक अलायंस, एक सहयोगी की तरह साथ आ रहे हैं, कई सारी मदद भी की जा रही है। वहीं अज़रबैजान को अगर आप देखेंगे तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक आर्टिकल, अज़रबैजान के राष्ट्रपति तुर्की पहुंचे हैं। अज़रबैजान इस वक्त काफी एक्टिव दिख रहा है। तुर्की में यहाँ मीटिंग हो रही है। वैसे कहा जाता है अगर अज़रबैजान अर्मेनिया में कोई लड़ाई होती है तो उसका मास्टरमाइंड एक ही होता है और वो होता है तुर्की। तुर्की हथियार वगैरह सब कुछ देता है। तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि जिस तरीके से पाकिस्तान के इस फाइटर जेट को खरीदा और फाइटर जेट के खरीदने के साथ साथ स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, Azerbaijan international cargo route Pakistan तक और यूके तक बढ़ाना चाहता है, ताकि अज़रबैजान से पाकिस्तान और पाकिस्तान से अज़रबैजान चीजें आ जा सके। तो वहीं दूसरी तरफ अर्मेनिया के साथ भारत की स्थिति क्या है, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। भारत और के अर्मेनिया के फोरम यहाँ पर मीटिंग करते हुए देखे गए रायसीना डायलॉग में। यहाँ पर अर्मेनिया और भारत के बीच में सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अर्मेनिया से भारत आने वाले एग्रीकल्चर के चीज़ों को लेकर भी यहाँ पर बात चल रही है कि भारत और अर्मेनिया के बीच में सिर्फ डिफेंस के ही नहीं बल्कि बाकी व्यापार कैसे हो सकते हैं। और आपको बता दें, यहाँ पर France, भारत और अर्मेनिया तीनों एक धुरी में दिखाई दे रहे हैं। भारत और अर्मेनिया के बीच में कई सेक्टर में एक दूसरे के साथ सहयोग बढ़ रहे हैं, चाहे वो व्यापार का हो, इकोनॉमी का हो, हाई टेक्नोलॉजी का हो, एजुकेशन का हो, कल्चर का हो। पर इन सब के बीच में ना अर्मेनिया ने एक ऑफर दिया है और ये ऑफर अभी जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, कॉरिडोर का मामला अब खुलकर यहाँ पर अर्मेनिया ने कह दिया है कि आप हमारे यहाँ से कॉरिडोर निकालिए और इस कॉरिडोर में आप हमें भागीदार बनाइए। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं अर्मेनिया एक अच्छे पोजीशन पर है जहां से यूरोप को जोड़ा जा सकता है। इसलिए इनका कहना है कि आप हमारे साथ कॉरिडोर बनाइए यूरोप तक एंट्री करने के लिए। अगर मैप में आप देखेंगे तो मैप में कुछ इस तरीके से अर्मेनिया दिखता है। अब यहाँ से लेकर यूरोप तक का रूट बनाने की बात हो रही है और यही वजह है, कहा जा रहा है कि इन वजहों से युद्ध हो सकता है। वैसे आपको क्या लगता है, कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।